नमस्कार, मैं ANAND KUMAR KHATRI, associate professor of zoology, government Dungar college, Bikaner. आज के हमारे लेक्चर का विषय है क्लीवेज, विदलन, part second, planes of cleavage. विदलन में युग्मनज का विभाजन निश्चित तलों में होता है। प्रथम व द्वितीय विदलन विभाजन उदग्र होते हैं। तृतीय विभाजन विदलन विभाजन क्षैतिज होता है। जंतुओं में मुख्य विदलन तल निम्नलिखित होते हैं। पहला, रेखांशिक तल। जब विदलन खांच ध्रुवीय अक्ष से गुजरते हुए युग्मनज के दोनों ध्रुवों को द्विविभाजित करे तो ऐसे विभाजन को रेखांशिक विदलन कहते हैं एवं इस तल को रेखांशिक तल कहा जाता है। इस प्रकार का विदलन तल एम्फिऑक्सस मेंढक लेपिडोस्टियस में पाया जाता है। दूसरा प्रकार है उदग्र तल। जब विदलन तल में विदलन खांच सक्रिय ध्रुव से अल्पक्रिय ध्रुव की ओर चले तो परंतु ध्रुवीय अक्ष से न गुजरे अर्थात ध्रुवीय अक्ष एक ओर स्थित हो तो इसे उदग्र विदलन कहते हैं एवं इस तल को उदग्र तल कहते हैं। इस प्रकार का विदलन तल एमिया स्टीव लैपिडोस्टियस व चूजे के तृतीय विदलन में पाया जाता है। तीसरा प्रकार है विषुवतीय तल। जब विदलन खांच ध्रुवीय अक्ष पर समकोणिक हो तथा ध्रुवीय अक्ष को समान दो भागों में विभक्त करे तो इस विदलन को विषुवतीय विदलन एवं इस तल को विषुवतीय तल कहते हैं। चौथा प्रकार है लैटिट्यूडनल प्लेन। यह तल विषुवतीय यह तल विषुवतीय तल के समानांतर होता है अर्थात विषु ध्रुवीय अक्ष पर समकोणिक होता है परंतु ध्रुवीय अक्ष को दो असमान भागों में विभक्त करता है। विदलन के प्रतिरूप, पैटर्न्स ऑफ क्लीवेज। लगातार विदलन खांच के परिणाम स्वरूप कई कोरकखंड बनते हैं। यह कोरकखंड एक विशेष प्रकार के प्रतिरूप में व्यवस्थित रहते हैं। ये भिन्न भिन्न प्राणियों में अलग अलग प्रकार से व्यवस्थित रहते हैं। प्राणियों में निम्नलिखित प्रकार के विदलन प्रतिरूप पाए जाते हैं। पहला है अरीय विदलन प्रतिरूप। अरीय विदलन प्रतिरूप में परस्पर समकोणिक विदलन तल संपूर्ण युग्मनज को इस प्रकार विभाजित करते हैं कि बनने वाले कोरकखंडों का परिमाण समान होता है तथा ये ध्रुवीय अक्ष के चारों ओर अरीय सममित रूप में व्यवस्थित होते हैं। इस प्रकार का विदलन प्रतिरूप स्पंजो, सिलेंट्रेट्स व कुछ इकाइनोडर्म्स में पाया जाता है। समुद्री अर्चिन व मेंढक में अरीय विदलन में थोड़ा सा अंतर पाया जाता है। प्रत्येक सोपान का प्रत्येक खंड अपने नीचे वाले कोरक सोपान के संगत कोरक खंड के ठीक ऊपर स्थित होता है। This is the diagrammatic presentation of radial cleavage pattern. दूसरा प्रकार है बाईरेडियल क्लीवेज पैटर्न, द्विअरीय विदलन प्रतिरूप। इस प्रकार के विदलन प्रतिरूप में प्रथम दो विभाजन तल तो रेखांशिक होते हैं परंतु तीसरा विदलन विभाजन जो है वो उदग्र प्रकार का होता है। इसके परिणाम स्वरूप आठ कोरकखंडों का निर्माण होता है। कोरकखंड पर चार चार की दो कतारों में व्यवस्थित होते हैं एवं इस प्रकार का विदलन प्रतिरूप टीनोफोरा में पाया जाता है।
तीसरा प्रकार है स्पाइरल क्लीवेज पैटर्न, सर्पिल विदलन प्रतिरूप। इस प्रकार का विदलन प्रतिरूप अरीय विदलन का रूपांतरण होता है। इस प्रकार का विदलन प्रतिरूप निमाटेन, एनालिड्स व मोलस्क में पाया जाता है। इस प्रकार के विदलन प्रतिरूप के परिणाम स्वरूप बने कोरक खंड ध्रुवीय अक्ष के चारों ओर सर्पिल रूप से व्यवस्थित रहते हैं। एक सोपान का प्रत्येक कोरक खंड नीचे वाले सोपान के कोरक खंडों के संयोग स्थलों के ऊपर स्थित होते हैं। सर्पिल विदलन चपटे कृमियों, फ्लैटवॉर्म्स, एनालिड्स व मोस्ट ऑफ मोलस्क में पाया जाता है। सर्पिल विदलन निम्नलिखित दो प्रकार का पाया जाता है। This is the spiral cleavage pattern. दो प्रकार का पाया जाता है। पहला है इसमें डेक्स्ट्रल स्पाइरल क्लीवेज, दक्षिणावर्त सर्पिल विदलन। कोरक खंडों का इसमें घूर्णन दक्षिणावर्ती राइट हैंडेड क्लॉकवाइज होता है तो विदलन प्रतिरूप दक्षिणावर्त सर्पिल विदलन कहलाता है। और दूसरा प्रकार है सिनिस्ट्रियल स्पाइरल क्लीवेज, वामावर्त सर्पिल विदलन। यदि कोरक खंडों का घूर्णन रोटेशन वामावर्ती लेफ्ट हैंडेड और एंटी क्लॉकवाइज होता है तो विदलन प्रतिरूप को वामावर्त सर्पिल विदलन कहते हैं। स्पाइरल क्लीवेज दिखाई दे रहा है ये मोलस्क के अंदर। चौथा प्रकार है बायलेटरल क्लीवेज पैटर्न। यह विदलन प्रतिरूप भी अरीय विदलन प्रतिरूप का ही रूपांतरण है। इस प्रकार का विदलन प्रतिरूप में युग्मनज दो प्रकार के कोरक खंडों का निर्माण करता है। यदि कोरक खंडों को छोटे कोरक खंडों को लघु खंड एवं बड़े कोरक खंडों को वृहत खंड मैक्रोमियर्स और छोटे वालों को माइक्रोमियर्स कहते हैं। लघु खंड सक्रिय ध्रुव एनिमल पोल की ओर, जबकि वृहत खंड मैक्रोमियर्स वेजिटल पोल की ओर स्थित होते हैं। इस प्रकार बना भ्रूण प्रारंभिक अवस्था में द्विपार्श्व सममित बायलेटरल सिमेट्री का होता है। इस प्रकार का विदलन प्रतिरूप कशेरुकियों में और सिफेलोपोड्स व कुछ इकाइनोडर्म्स में पाया जाता है। This is the bilateral cleavage pattern. Two cell, four cell, eight cell, sixteen and thirty two cell stage. दो प्रकार का विदलन देखने को मिलता है और वो भी कोशिका द्रव्य के परिवर्धन की योग्यता के आधार पर, जिनमें एक तो होता है निर्धारी विदलन, दूसरा होता है अनिर्धारी। पहला प्रकार है निर्धारी, डिटर्मिनेट क्लीवेज।
कुछ जंतुओं में विदलन के परिणाम स्वरूप बने कोरक खंडों में पूर्व निर्धारित भविष्य की क्षमता पाई जाती है। प्रत्येक कोरक खंड का भविष्य प्रारंभिक भ्रूणीय अवस्था में ही निश्चित हो जाता है। यदि किसी कोरक खंड को भ्रूण से अलग कर दिया जाए तो प्रवर्धित हो रहे जंतु में यह संरचना का निर्माण नहीं होता है, जिसका निर्माण तो जिसका निर्माण अलग किए गए कोरक खंड से होना होता था। इसीलिए इस प्रकार के विदलन को निर्धारित विदलन कहते हैं, डिटर्मिनेट क्लीवेज। निर्धारित विदलन के परिणाम स्वरूप मोज़ेक प्रकार के कोरक ब्लास्टुला का निर्माण होता है। अतः इस प्रकार के परिवर्धन को मोज़ेक परिवर्धन, मोज़ेक डेवलपमेंट भी कहते हैं। निर्धारित विदलन निमेटोड्स, एनेलिड्स, मोलस्क व ट्यूनिकेट्स में पाया जाता है मोस्टली। ये डिटर्मिनेट क्लीवेज का टाइप दिखाई दे रहा है, जिसमें diagrammatic, this one also A B C D E F G H. Ascaris में सर्पिल व निर्धारित विदलन पाया जाता है। प्रथम विदलन विभाजन अनुप्रस्थ होता है, जिससे ऊपर वाली एक पृष्ठ कोशिका ए बी बनती है व नीचे वाली प्रतिपृष्ठ कोशिका पी वन का निर्माण होता है। पृष्ठ कोशिका उदग्र विभाजन के फलस्वरूप ए व पश्च कोशिका बी में बढ़ जाती है। साथ ही नीचे वाली जो वर्टिकल सेल्स होती है, प्रतिपृष्ठ कोशिका पी वन में अनुप्रस्थ विभाजन होता है, जिससे ऊपर की ओर कोशिका ई एम एस टी व नीचे की ओर कोशिका पी टू बनती है। चार कोशिकीय भ्रूण अब टी के आकार का नजर आता है। ये इसमें डायग्राम में दिखाई दे रहा है, A B and E M S T and P two. P two कोशिका दाहिनी ओर हट जाती है तथा ऊपरी कोशिका के सामने आ जाती है। ये देखिए डायग्राम में चौकोर बन जाता है इस तरीके से। ए व बी कोशिकाएं एक साथ विभाजित होती हैं तथा दाहिनी व बाईं कोशिकाएं बनाती हैं। ये पुनः विभाजित होकर भ्रूण की एक्टोडर्म का निर्माण करती हैं। ई एम एस टी व पी टू कोशिकाएं विभाजित होकर E comma M S T comma P three व सी कोशिकाएं बनाती है। ई कोशिका विभाजित होकर एंडोडर्म बनाती है। एम एस टी से मेसोडर्म व एक्टोडर्म से के कुछ भाग का निर्माण होता है। पी थ्री कोशिका के विभाजन से पी फोर व डी कोशिकाएं बनती है। सी व डी कोशिकाएं एक्टोडर्म कोशिकाएं बनाती है। पी फोर कोशिका जी वन व जी टू कोशिकाओं में विभाजित हो जाती हैं, जो कि प्रारंभिक जनन कोशिकाएं बनाती है। दूसरा प्रकार है इनडिटर्मिनेट क्लीवेज, अनिर्धारित विदलन।
अधिकतर जंतुओं में कोरक खंडों का पूर्व निर्धारित भविष्य की क्षमता नहीं पाई जाती है। यदि प्रारंभिक भ्रूण में से किसी कोरक खंड को हटा दिया जाए तो पुनः समायोजन व प्रतिस्थापन के परिणाम स्वरूप परिवर्धित होने वाले भ्रूण में किसी भी संरचना की कमी नहीं रहती है। प्रारंभिक भ्रूण के प्रत्येक कोरक खंड के भविष्य का निर्धारण दृढ़तापूर्वक नहीं होता है। भविष्य निर्धारण में काफ़ी लचीलापन पाया जाता है, फ्लेक्सिबिलिटी। आवश्यकता होने पर कोरक खंड के निर्धारित भविष्य में परिवर्तन भी हो सकता है। इसीलिए ऐसे विदलन को अनिर्धारित विदलन, इनडिटर्मिनेट क्लीवेज कहते हैं एवं इस प्रकार के परिवर्तन को नियमनकारी रेगुलेटिव डेवलपमेंट भी कहते हैं। टाइप्स ऑफ क्लीवेज, विदलन के प्रकार। विदलन के प्रकार जंतुओं के विभिन्न समूहों में अलग-अलग पाए जाते हैं। यह मुख्यतः अंडे में पीतक की मात्रा एवं उसके वितरण एवं समसूत्री विभाजन में तर्कु के उद्गम पर निर्भर करता है। जंतुओं में विदलन निम्नलिखित प्रकार के पाए जाते हैं। पहला है होलोब्लास्टिक क्लीवेज, पूर्णभंजी विदलन। इस प्रकार के विदलन में विदलन खांच युग्मनज या कोरक खंड को पूर्णतः विभक्त करती है। पुत्री कोशिकाओं को क्षतिग्रस्त किए बिना अलग किए जा सकता है। इस प्रकार के विदलन में युग्मनज पूर्ण रूपेण एक से दो कोशिकाओं में विभक्त होता है। अतः इस प्रकार के विदलन को पूर्ण भंजी विदलन कहते हैं। इस प्रकार का विदलन भी जंतुओं में दो प्रकार का पाया जाता है। इक्वल होलोब्लास्टिक क्लीवेज, समान पूर्णभंजी विदलन। इस प्रकार के विदलन में कोशिका विदलन के द्वारा बने सभी कोरकखंड समान आकार के होते हैं एवं इस आकार प्रकार का विदलन अपीत की, सूक्ष्म पीत की व समपीत की अंडों में पाया जाता है। इसका सबसे अच्छा उदाहरण है Amphioxus. This is the holoblastic cleavage. A B C D E F जो दिखाई दे रहा है इसके अंदर micromeres and macromeres. Cleavage in mammals भी दिखाई दे रहा है इसमें two cells, four cells, sixteen cells and morula stage. Unequal holoblastic cleavage. इस प्रकार का विदलन मध्य पीत की एवं मध्यम गोलार्ध पीत की मीरोब्लास्टिक मॉडरेटली टीलोलेसिथल अंडों में पाया जाता है। इस प्रकार के विदलन में पूर्ण भंजी विदलन के परिणाम स्वरूप बने कोरक खंड परिमाण में असमान होते हैं, अतः इस प्रकार के विदलन को असमान पूर्ण भंजी विदलन कहते हैं। ऐसे विदलन के परिणाम स्वरूप बने कोरक छोटे कोरक खंडों को लघु खंड कहते हैं और बड़े कोरक खंडों को वृहत खंड मैक्रोमियर्स व या फिर मेगामियर्स कहते हैं। इस प्रकार का विदलन मछलियों व मेंढक में पाया जाता है। अनइक्वल होलोब्लास्टिक क्लीवेज। दूसरा प्रकार है मीरोब्लास्टिक और डिस्कॉइडल क्लीवेज। इस प्रकार विद, का विदलन जंतुओं में अतिपीत की व गोलार्धपीत की टीलोलेसिथल अंडों में पाया जाता है। इस प्रकार के अंडों में पीतक बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। पीतक इनमें अल्पक्रिय व सक्रिय ध्रुव तक पाया जाता है। इसमें कोशिका भाग जनन बिंब या कोरक बिंब कहते हैं। जो सेलुलर पार्ट होता है उसे जर्मिनल डिस्क या ब्लास्ट डिस्क कहते हैं। इनमें विदलन पूरे अंडे में न होकर सिर्फ जर्मिनल डिस्क तक ही सीमित रहता है, अतः इसे अंशभंजी विदलन कहते हैं। इस प्रकार का विदलन रैप्टियल या एवीज प्रोटेथीरिया में पाया जाता है। मीरोब्लास्टिक क्लीवेज डायग्राम। तीसरा ये चिक का डायग्राम दिखाई दे रहा है जिसमें उसकी जर्मिनल डिस्क। तीसरा प्रकार है पृष्ठीय या सतही विदलन, सुपरफिशियल क्लीवेज। इस प्रकार का विदलन केंद्रक पीत की अंडों में पाया जाता है, सेंट्रोलेसिथल एग। इन अंडों में पीतक केंद्रीय भाग या मध्य भाग में स्थित होता है। इनमें प्रारंभिक विदलन खांचे केंद्रीय पीतक तक नहीं जाकर अंडे के सिर्फ परिधीय भाग तक ही सीमित रहती है। परिणाम स्वरूप केंद्रीय पीतक वाला भाग कोशिका स्तरों द्वारा घिर जाता है। अतः इस प्रकार का विदलन पृष्ठीय या सतही विदलन कहलाता है, सुपरफिशियल क्लीवेज। यह कीटों में पाया जाता है। This is the diagram जिसमें पृष्ठीय या सतही विदलन दिखाई दे रहा है, बीच में योक सेल्स दिखाई दे रही हैं। सिग्निफिकेंस ऑफ क्लीवेज, विदलन का महत्व। विदलन भी एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है एवं यह निम्नलिखित दृष्टि से महत्वपूर्ण होती है। पहला, विदलन द्वारा युग्मनज में उपस्थित भ्रूणोद्भवन पदार्थ एम्ब्रियोनिक मटेरियल का कई कोशिकाओं में विभाजन हो जाता है। दूसरा, यह कोशिका विभेदन एवं संरचना विकास की तैयारी करता है। तीसरा, विदलन में भ्रूणीय शरीर के अंग निर्माण हेतु मुख्य पूर्व निर्धारित क्षेत्रों का पृथक्करण होता है और विदलन के दौरान कोरक भवन की तैयारी होती है। विदलन के दौरान ही कोरक गुहा का निर्माण भी होता है। धन्यवाद।